अबी जो मैंने खाया वो क्या था? सामोच रही है पीछे प्लीज अरे भाई बात करना है अंदर चले जा ओडिटोरियम के कोन है पीछे जाओ एक दो आदी पीछे अंदर जाइए ना बात कीजिए देखिए जनाब ये फिल्म है सैटायर यूमर बेस फिल्म है और इसका एक इंडिपेंडेंट परड्यूसर है जिसने खुद का अपना पैसा लगा के ये फिल्म बना रही है इसमें आप कहेंगे स्टार कास्ट आर कास्ट वो जो बनते हैं स्टार जिनको आप कहते हो कि भाई वो तो ऐसा कोई भी स्टार इस फिल्म में नहीं है लेकिन सब जो कलाकार है वो शक्षक है नैशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के पढ़े हुए हैं मैं और नसीर हम दो आतमी आए थे पहले जो नैशनल स्कूल ऑ ड्रामा से थे आज कम से कम दो सो एक्टर हैं नैशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के जो फिल्मों में काम कर रहे हैं चाहे वो नवाज्वदीین हो चाहे वो क्या नाम उसका यारफ ना इर्फान कान हो और बहुत सारे और एक्टर्स यश्पाल शर्मा है बहुत हैं और ये छुटकु भी वहीं से है ने शुटकु भी स्कूल ड्रामा से है बहराल कहने का मतलब ये है जब कास्ट्रिंग आजकल जो होती है बड़ी फिल्म की भी जब हीरोईन तै हो जाते हैं बाकी जो मीटी रोल होते हैं सब उसके लिए नेशनल स्कूल ड्रामा के पढ़े हुए लोग तूड़े जाते हैं तो आप ये मत समझिए अर्द सत्य में कोई स्टार नहीं था मैं कोई स्टार नहीं था उसमें ना अकरोश में मैं स्टार था दोनों फिल्में सुपर हिट थी और बहुत सी है बिकी डोनर में कोई स्टार नहीं था तो ये कहना कि सिरफ स्टारों की फिल्में हिट होती है ये गलत भावना है और स्टारों की फिल्में क्या फुरॉब नहीं होती है अगर कहानी अच्छी नहीं है फिल्म नहीं अच्छी बनी हुई है तो फॉरॉब होती है और इस तरह की फिल्म जो है खहर बहराद मैं आपको इस फिल्म की कहानी बताता हूँ ये एक सच्चाई पर आधारित फिल्म है, हमारी सरकार जो अच्छे मन से, अच्छी भावना से मदद करती है लोगों की, अच्छी स्कीम बनाती है, उस स्कीम को रश्टाचार की वज़े से हम कैसे उसको गरीब आत्मी को फाइदा पहुचाने से रोकते हैं, रश्टाचार की वज़े से, और बदक नेता ये जैसे नहीं है ये बात सही है नेता भी शामिल हो जाता है पुलिस वाला भी हो जाता है और डॉक्टर भी हो जाता है जिसको गवाई देनी होती है तो बहुत सारी ऐसी चीजे हैं उस हकीकत को इसमें शाया गया है कि कैसे एक महिलाओं के लिए जो यूपी सरकार ने प्रवधान बनाया था कि जिसमें उनकी मदद की जाए जो अरतें रेप हो जाती है ये अंग रेप हो जाता है या रेप हो जाता है तो कैसे उसको तोड़ परोड़ के फालर तो दाते हैं और केसे सरकार को लू बनाने के कोशिश करते हैं पैसे ही सरकार ने बहुत सारी पंचायती राज बनाया हुआ है, वो पंचायत सरपंच के अधीन पैसा होता है, पैसा कलक्टर के पास पड़ा है, कलक्टर के पास पैसा रहता है, सरपंच को जाके ये कहना होता है, और ये बताना होता है कि साथ इस पैसे की हमें गाउं को इस चीज के लिए ज़रूरत जाहे नाली बनी हो जाहे ट्वालेट बना हो जो भी चीज हो तब वो पैसा रिलीज करता है तो किसान हत्या पर भी जैसे बहुत बड़ा इस्यू है कि दोस्तान में सरपंच को जिम्मेदार ठाहराना चाहिए तो आपको इतना पता होना चाहिए कि कौन ऐसा किसान है योई एक दिन में डिसाइड नहीं करता खुदकुशी करना जब वो मजबूर हो जाता है तब वो खुदकुशी करता है तो इस तरह से हमारी जो स्कीम्स हैं स्कीम्स बनती है लेकिन उसमें कितने लूप होल हो जाते हैं उसका कैसे लोग खलत استعمال करते हैं और कैसे तो हमारा जो एक नैशनल कारेकर है जो चरित्र है वो उसका पतन होता जा रहा है जो चरित्र जब आजादी के लिए हम सब लड़ लड़े थे, हिंदू, मुसल्मा, इसी, हिसाई, सब लड़े थे, उस वक्त जो हमारे मुल्य थे, वो मुल्य आज नहीं दिखाई दे रहे, तो बराबर हमारा जो समाज है, वो गिरता जा रहा है, प्रिमानी, लालच, ये चीज़े जो है, इनी की वज़े से गरीब आदमी का मकसद है कि खुशी से हम एक अच्छी और सही बार लोगों को बताई है, इसके अलावा मैं और मेरे पास कुछ है नहीं करें, चतने सब्सक्राइब कांधी के लेकर बहुत सारे सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब कर रिलीज हुई है, आज कंट्रोवर्सी हो गई, उसके पहले से चल रहा था, क्या हुगया उसमें, वह दूर्डिक्टर को था, वह का नाम नहीं दे रहे, आप को ही लेकर नहीं का गया कि नहीं के लिए प्साद के जड़ हो, मैं कि जैसे एक इनसान जब शुरु शुरु में कई स्टोरी सुनता है बहुत एक्साइट मुझे होता है और बहुत खुछ होता है कि यह स्टोरी बहुत अच्छी ए मेच इस भाइदे व्लाँ आपकी अपके कर दा गोंन के कश्चरम करना कै तो तो अब अच्छा लगता है। उन के लिख दार एक दूसर से अलग होते हैं मगर इस इस पिक्चर में सबसे अधा खास बात ही है जो हमने कुछ Сेट क्रिएट नहीं किया हमने गाओं के लोगा प्रीएट नहीं करे हम असली गाओं के लोगों के साथ शूटिंग शुरू करी और कहतं भी करी हमने कोई बी इंसान इंप्लांट नहीं किया, जो उस गाहों से या उस शेहर से नहीं था, मैं छोटा से इंसरेंस बनाती हूँ, मैं एक राउट में बैठी हुई थी, और बहुत साला क्राउट था, और रियल क्राउट था, और एक छोटे से बच्चे को बहुत से चोट लगी हुई थी, दूद प मुझे फिलिंग होना कि मैं शूट्षे शुरू होन से पहले, मैंने रोना शुरू कर दिया, वो लखी लिए बात है कि वो मेरा क्राउइंग सीन था, तो थोड़ा टेक्निकल अक्टिंग हो गया शायद मेरे लिए, मगर जो चीजे हमने उस गाहों में देखी, जहां पे सर् हम लोग बड़े शेहर में रहते हैं, अगर हम छोटे शोटे गाहों में ना जाएं, तो मेरे लिए पिक्चर का एक्सपीरेंस बहुत चा रहा, हर एक इनसान हर एक चीज किसी रीजन के वज़े से करता है, और मेरे की पिक्चर करने के बाद मुझे लगता है कि मैं एक बेट टाउन की लड़की नहीं है, यह गरीब लड़की है, तो स्टेशन पे पैदा हुई और स्टेशन पे बली बड़ी और उसने एक ही इंसान को देखा, जिसे गन्मेन होते हैं, जो एक ट्रेन से गन्मेंस के साथ उतरते हैं, तो छोटा गरी बच्चा खाली उन लोग को देख यह वह बावर है, यह लोग दुनिया बदल सकते हैं, तो वह भी बनना चाहती है, अब लोग ने सबसे सुना, यह एक वैंक फिल्म है, यह कामेडी है, मतलब सटायर है, और इसके स्क्रीप्ट बहुत अच्छी है, मतलब अपार्ट फॉपर्मोंस अपको सब की बहुत अच् जो जिस तरह की कहानी है, बहुत अच्छी कहानी है, वेरी सिंपल, जो हमारे आसपास घटा है, हम रोज देखते हैं कि हमारे आसपास घटा और कुछ चीजों का कैसे गौर्मेंट तो हिल्प करना चाहती है, लेकिन जो पिचॉलिय होते हैं, जो मिडल मैन है, वो कैसे उसका मि यूज करते हैं, और एक आहम आदमी को कभी समझ में नहीं आता है कि उनके साथ अच्छी हो क्या रहा है, तो इस फिल्म इस तक पहुंच नहीं पाता है, तो बेसिक लिए स्टोरी है, अगर आप मुझसे जानना चाहें कुछ तो पूछ सकते हैं, अगर आप मुझसे जानना हमबल कि उन्होंने मुझे इतना बड़े आर्टिस के साथ कंपेर, कंपेर तो नहीं कहना चाहीं, मैं तो इस लायक भी नहीं हूँ, बट मेरा इस तरह बुला देना भी और इतने बड़े आक्टर के मुझसे, I'm really touched तरी हमबल कि शायद में थोड़ा भी उस महान का लाकार के आसपास भी कहीं पहुच पाई ना तो शायद मैं सफर रहूं भी